Welcome to my YouTube channel Pritam Logic. Pritam Logic में आज आप सभी का स्वागत है दोस्तों। और आज का टॉपिक है आपके लिए सगीर अहमद का सरलीकरण चैप्टर का पार्ट फाइव। इसके पहले मैंने चार पर चार पार्ट करा दिए हैं दोस्तों, और ये पांचवा पार्ट का आज का क्वेश्चन है मेरे लिए फोर्टी वन। ठीक है दोस्तों, फोर्टी वन क्वेश्चन है आपका eight point seven minus seven point six minus six point five minus five point four minus four point three minus two के पावर रेकरिंग। ठीक है दोस्तों, ये रेकरिंग वाला क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियो में लास्ट क्वेश्चन बताया था और ये फिर आ गया है। ठीक है दोस्तों, तो इसको बोल रहा है सरलीकृत कीजिए। तो रेकरिंग का मतलब होता है दोस्तों सबसे पहले रेकरिंग का काम, रूल ऑफ भी बोडमास। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले इसके अंदर का काम करते हैं। ये 5.4 तो वैसे का वैसे रहेगा, सबसे पहले इसका काम करना है यानी कि अंदर का। ठीक है, तो 4.3 से माइनस टू करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पॉइंट थ्री, और चार से दो जाएगा तो दो। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अब यहाँ देखिए चार से तीन जाएगा तो एक पॉइंट पाँच से दो जाएगा तो तीन, थ्री पॉइंट वन आ गया इससे। तो अब यहाँ पे माइनस और सिक्स पॉइंट फाइव, ये हो गया मिडिल ब्रैकेट का काम। ठीक है दोस्तों, अब पाँच से एक जाएगा तो चार और छः से तीन जाएगा तो तीन। ठीक है दोस्तों, उसके बाद माइनस सेवन पॉइंट सिक्स, ये हो गया आपका बड़ी ब्रैकेट का काम। अब यहाँ से देखिए छः से चार जाएगा तो दो और सात में से तीन जाएगा तो चार, माइनस ये आपका एट पॉइंट सेवन। तो सात से पाँच जाए, सात से दो जाएगा तो पाँच पॉइंट आठ से चार जाएगा तो चार, यानी कि आंसर आ गया आपका फोर पॉइंट फाइव, जो कि आपका ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, फोर्टी टू नंबर।
क्वेश्चन नंबर बयालीस है आपका ये दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर बयालीस में आपको सबसे पहले पता है कि रूल ऑफ बोडमास सबसे पहले छोटी ब्रैकेट का काम करना है। तो चलिए इसका पूर्णांक तोड़ते हैं, दो एकम दो, एक तीन बटे दो minus one by three minus one by six. ठीक है दोस्तों, इसका एलसीएम लेंगे तो छः आएगा और दो तिया छः यानी कि तीन तिया नौ, तीन दूनी छः यानी कि दो और यहाँ पे एक। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये देखिए दो एक तीन माइनस तीन प्लस नौ यानी कि छः बटे छः, ये कट गया, आपका क्या आ गया छोटी ब्रैकेट का मान वन। अब आप यहाँ पे ध्यान देंगे दोस्तों, मिडिल ब्रैकेट में इसका पहले पूर्णांक तोड़ते हैं, चार एकम चार एक पाँच बटे चार और ये माइनस वन बाई टू। अब यहाँ देखिए दोस्तों कुछ नहीं है यानी कि इंटू है, तो इंटू छोटी ब्रैकेट, छोटी ब्रैकेट का मान क्या आया था मेरे पास वन। ठीक है दोस्तों, और वन इसमें गुना होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो चलिए चार दो का एलसीएम चार और फाइव माइनस दो दूनी चार यानी कि टू। तो मिडिल ब्रैकेट का मान क्या आ गया दोस्तों, पाँच में से तो हो जाएगा यानी तीन ब्रैकेट तीन बटे चार। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों बड़ी ब्रैकेट का काम बच गया। ठीक है दोस्तों, बड़ी ब्रैकेट में क्या है, चार तिया बारह एक तेरह बटे चार और ये भागा, यहाँ देखिए भाग दिया था दोस्तों तो भागा तीन बटे चार। मिडिल ब्रैकेट का मान क्या आया था तीन बटे चार, तो भागा तीन बटे चार। अब इसको गुना में बदलेंगे दोस्तों, तेरह बटे चार गुना चार बटे तीन, तो चार से चार तो खत्म हो जाएगा, बचेगा क्या आपके पास दोस्तों तेरह बटे तीन। अब इस तेरह बटे तीन को इसके साथ काम करना है, तो इसका क्या आ जाएगा दोस्तों, आठ दूनी सोलह एक सत्रह बटे दो माइनस तेरह बटे तीन। इसका एलसीएम क्या आ जाएगा दोस्तों, तीन दूनी छः, उसके बाद दो तिया छः सत्रह तिया इक्यावन माइनस तीन दूनी छः यानी तेरह दूनी छब्बीस बराबर ग्यारह में से छः जाएगा दोस्तों पाँच और चार में से दो जाएगा दो बटे छः। अब इसको पूर्णांक में बदलते हैं दोस्तों, छः चौके चौबीस एक पच्चीस बटे यानी कि छः चौके चौबीस एक पच्चीस बटे छः। ठीक है दोस्तों, आंसर आ गया आपका दोस्तों चार पूर्णांक एक बटे छः, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सेकंड में दिया हुआ है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की ओर दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री आपका दोस्तों सात पूर्णांक एक बटे दो माइनस बड़ी ब्रैकेट दो पूर्णांक एक बटे चार भागा मध्यम ब्रैकेट एक पूर्णांक एक बटे चार माइनस एक बटे दो छोटी ब्रैकेट एक पूर्णांक एक बटे दो माइनस एक बटे तीन माइनस एक बटे छः। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक तो पिछले क्वेश्चन ही इतना सेम है। तो चलिए फटाफट इतना का काम कर लेते हैं। दो एकम दो एक तीन बटे दो माइनस एक बटे छः माइनस एक एक बटे तीन माइनस एक बटे छः। इसका एलसीएम लेंगे तो छः, दो तिया छः यानी कि तीन तिहाई नौ और दो माइनस वन। इसका घटाएंगे तो छः बटे छः यानी कि एक आया था दोस्तों पिछले क्वेश्चन में भी, यहाँ भी एक आया है। उसके बाद इसका पूर्णांक तोड़ेंगे तो चार एकम चार एक पाँच बटे चार माइनस एक बटे दो, यहाँ भी देखिए दोस्तों इंटू ही है तो इंटू वन।
तो इसका एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, चार दो का एलसीएम चार, उसके बाद यहाँ फाइव माइनस दो दूनी चार यानी कि चार। तो क्या आ गया दोस्तों आपके पास, दो दूनी चार यानी कि दो, तो पाँच में से दो जाएगा तो तीन बटे चार। ये हो गया आपका मिडिल ब्रैकेट का काम। उसके बाद आप बड़ी ब्रैकेट का काम करते हैं तो चार दूनी आठ एक नौ बटे चार भागा तीन बटे चार, ये भाग में है दोस्तों, इसको गुना में बदल देते हैं तो चार बटे तीन, चार से चार खत्म, तीन तिहाई नौ, तो इस बार आपका क्या बच गया तीन। अब इस तीन को इसके साथ काम करेंगे तो सात दूनी चौदह एक पंद्रह बटे दो माइनस ये थ्री, तो तीन दूनी छः, पंद्रह में से छः जाएगा तो क्या बचेगा दोस्तों नौ बटे टू। ये हो गया आपका आंसर। ठीक है दोस्तों, इसको अगर पूर्णांक में बदलेंगे तो क्या आ जाएगा, दो चौके आठ पूर्णांक यानी कि चार पूर्णांक एक बटे दो। आपका आंसर पूर्णांक में दिया हुआ है ऑप्शन नंबर टू में चार पूर्णांक एक बटे दो। तो इसी के साथ चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है आपका दोस्तों, फाइव माइनस बड़ी bracket three by four plus मध्यम ब्रैकेट दो पूर्णांक एक बटे दो माइनस छोटी bracket zero point five plus one बटे सिक्स माइनस वन बटे सेवन पर रेकरिंग। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले रेकरिंग का काम करेंगे यानी कि जीरो पॉइंट फाइव प्लस इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा, छः सत्ते बयालीस और छः सत्ते बयालीस यानी सेवन और सात छः के बयालीस यानी कि सिक्स। ठीक है दोस्तों, उसके बाद सात में से छः जाएगा एक बटे बयालीस और ये प्लस जीरो पॉइंट फाइव। अब जीरो पॉइंट फाइव का दशमलव उड़ाएंगे तो दस, ठीक है दोस्तों, यानी कि एक बटे दो। अब इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा बयालीस और इक्कीस दूनी बयालीस यानी कि इक्कीस प्लस वन बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों बाईस बटे बयालीस। ठीक है दोस्तों, इसमें कोई परेशानी नहीं होगी आपको। अब इसको काटेंगे तो क्या आ जाएगा ग्यारह बटे इक्कीस। ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपका छोटी ब्रैकेट का काम। इसमें मैंने रेकरिंग का भी काम किया और जीरो पॉइंट फाइव का भी काम किया। तब इसको लेके चलते हैं मिडिल ब्रैकेट के साथ। ठीक है दोस्तों, मिडिल ब्रैकेट में क्या है, दो दूनी चार एक पाँच बटे दो और ये माइनस छोटी ब्रैकेट में क्या आया था दोस्तों ग्यारह बटे इक्कीस।
अब इसको घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, इक्कीस और दो का एलसीएम लेंगे तो बयालीस, और इक्कीस पंचे कितना आता है दोस्तों, पाँच एकम पाँच और दो पंचे दस, एक सौ पाँच, और इक्कीस दूनी बयालीस यानी कि ग्यारह दूनी बाईस। ठीक है दोस्तों, अब इसको घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, पाँच मन से दो जाएगा तीन और दस मन से दो जाएगा तो आठ। ठीक है दोस्तों, यानी कि तिरासी बटे बयालीस। अब इस तिरासी बटे बयालीस को ये देखिए बड़ी ब्रैकेट के साथ काम करना है। ठीक है दोस्तों, यानी कि थ्री बाय फोर के साथ प्लस करना है, तो यहीं पे कर देते हैं दोस्तों। इतना बराबर आया था तिरासी बटे बयालीस। अब इसको थ्री बाय फोर के साथ ऐड कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, तो फटाफट एलसीएम ले लेते हैं, चार और बयालीस का, तो दो से इक्कीस, तो इक्कीस चौके कितना होता है दोस्तों, चार एकम चार और चार दूनी आठ, चौरासी। ठीक है दोस्तों, और इक्कीस तिया तिरसठ। ठीक है दोस्तों, यानी कि चार से इक्कीस चौरासी में भाग देंगे तो इक्कीस और इक्कीस तिया तिरसठ। उसके बाद बयालीस दूनी चौरासी यानी कि तिरासी दूनी करना पड़ेगा, तीन दूनी छः, आठ दूनी सोलह। ठीक है दोस्तों, इसमें कोई परेशानी नहीं होगी आपको। चार और बयालीस का एलसीएम मैंने चौरासी लिया और चार से भाग देंगे चौरासी में तो इक्कीस आएगा, इक्कीस या तिरसठ। उसके बाद बयालीस दूनी चौरासी और तिरासी दूनी एक सौ छियासठ। तब इन दोनों को जोड़ देते हैं दोस्तों, तो छः तीन नौ और सोलह तीन सोलह छः बाईस, दो सौ उनतीस बटे चौरासी। ठीक है दोस्तों, अब इसको जो है दोस्तों ये देखिए यहाँ पर माइनस यानी कि माइनस फाइव करना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ से आपको माइनस फाइव करना है, तो चलिए फटाफट कर देते हैं। चौरासी पंचे कितना होता है दोस्तों, यहाँ से देखिए चार पंचे बीस का जीरो और आठ पंचे चालीस, दो बयालीस, माइनस दो सौ उनतीस बटे चौरासी। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद इसको घटाने पर क्या आता है देखते हैं दोस्तों। दस मन से नौ जाएगा एक और ग्यारह यानी कि ग्यारह मन से दो जाएगा नौ और तीन मन से दो जाएगा एक, एक सौ इक्यानवे बटे चौरासी। ठीक है दोस्तों, अब इसको पूर्णांक में तोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, चलिए तोड़ देते हैं। एक सौ इक्यानवे बटे चौरासी हमारा आया है, तो चौरासी दूनी क्या आता है दोस्तों, तो चार दूनी आठ चार दूनी आठ और आठ दूनी सोलह, एक सौ अड़सठ और एक सौ अड़सठ में एक सौ इक्यानवे घटाएंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, आठ में से ग्यारह में से आठ जाएगा तो तीन और आठ में से छः तेईस, यानी कि चौरासी दूनी इकसठ, दो पूर्णांक तेईस बटे चौरासी, ये हो गया आपका आंसर। ठीक है दोस्तों, इसमें देखिए ये दोस्तों कटेगा भी, कोई कटेगा कि नहीं।
ये आ गया दोस्तों दो पूर्णांक तेईस बटे चौरासी, जो कि आपका ऑप्शन में नहीं है, तो इसलिए आप, आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ दिस, यानी कि इनमें से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर 45 की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 है आपका दोस्तों, तीन भागा बड़े ब्रैकेट उसके अंदर छोटी ब्रैकेट आठ माइनस पाँच भागा मंझली ब्रैकेट चार माइनस दो भागा दो बट दो प्लस आठ बटे तेरह। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले इसका काम करेंगे, तो तेरह दूनी छब्बीस आठ चौंतीस बटे तेरह ये भागा। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों चार मन से दो जाएगा तो कितना बचेगा, दो। ये हो गया आपका मंझली ब्रैकेट का काम। अब इसको करना कैसे है दोस्तों, दो गुना तेरह बटे चौंतीस, क्योंकि ये भाग में था दोस्तों। अब इसको काटेंगे, सतार दूनी चौंतीस, तो आपका क्या बच गया, तेरह बटे सत्रह। तो अब यहाँ देखिए दोस्तों बड़ी ब्रैकेट का काम करना है, आठ में से पाँच जाएगा तो तीन और भागा तेरह बटे सत्रह। ठीक है, अब इसको गुना में बदलेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन गुना सत्रह बटे तेरह। तो इसका क्या आ जाएगा दोस्तों, ये सत्रह तिया इक्यावन बटे तेरह, ये आ गया आपका यहाँ तक का बड़ी ब्रैकेट तक का। अब इसको तीन से भाग करेंगे, इक्यावन बटे तेरह। ठीक है दोस्तों, तो अब इसको गुना में बदलेंगे, तीन गुना तेरह बटे इक्यावन, तो इसको काटेंगे तो सत्रह तिया इक्यावन, तो आपका आंसर क्या आ गया दोस्तों, तेरह बटे सत्रह। ठीक है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया हुआ है। तो इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 46 नंबर। क्वेश्चन नंबर 46 है आपका दोस्तों, बड़ी ब्रैकेट एक बटे दो प्लस एक बटे दो, मंझली ब्रैकेट तीन बटे चार माइनस एक बटे दो, छोटी ब्रैकेट सात बटे आठ माइनस तीन बटे चार। तो सबसे पहले छोटी ब्रैकेट का काम करते हैं, चार आठ का एलसीएम क्या होगा दोस्तों, आठ, और सात, आठ से आठ को भाग देंगे एक, यानी कि एक सत्ते सात, चार दूनी आठ, तीन दूनी छः। तो यहाँ पे क्या आ गया दोस्तों, आपका मंझली छोटी ब्रैकेट का काम हो गया, एक बटे आठ आया। उसके बाद मंझली ब्रैकेट, तो तीन बटे चार माइनस एक बटे दो, और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ नहीं है, तो यानी कि ये गुना हो जाएगा एक बटे आठ तो क्या हो गया दोस्तों, तीन बटे चार माइनस एक बटे सोलह। इसका एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, सोलह चार का एलसीएम सोलह और चार चौके सोलह यानी कि तीन चौके बारह माइनस एक। ठीक है दोस्तों, यानी कि आपका क्या आ गया यहाँ पे ग्यारह बटे सोलह। अब यहाँ इसका काम हो गया दोस्तों। उसके बाद बच गया बड़ी ब्रैकेट का एक बटे दो प्लस एक बटे दो। यहाँ पे भी देखिए कुछ नहीं है दोस्तों, यानी कि इंटू, तो इसको भी गुना कर देंगे ग्यारह बटे सोलह। तब क्या आ गया दोस्तों, एक बटे दो प्लस ग्यारह कम ग्यारह बटे सोलह दूनी बत्तीस। इसको सॉल्व करना है दोस्तों, तो बत्तीस और दो का एलसीएम बत्तीस, उसके बाद सोलह दूनी बत्तीस यानी कि सोलह प्लस बत्तीस यानी कि ग्यारह। तो इसको जोड़ने पे क्या आता है दोस्तों, छः एक सात और एक एक दो, सत्ताईस बटे बत्तीस। ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर टू में दिया हुआ है। अब चलते हैं फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है आपका दोस्तों, आठ माइनस बड़ी ब्रैकेट सात माइनस मंझली ब्रैकेट एक्स माइनस छोटी ब्रैकेट चार माइनस सात बटे दो बराबर पाँच, तो एक्स का मान क्या होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले छोटी ब्रैकेट से काम करते हैं। यहाँ पे माइनस है तो चार दूनी आठ माइनस सात यानी कि आठ से सात को घटाएंगे एक बटे दो। ये छोटी ब्रैकेट का काम हो गया, माइनस ये एक्स। ठीक है दोस्तों, तो इसको करेंगे तो दो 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 एकम दो यानी कि टू एक्स बटे टू। ठीक है दोस्तों, और ये माइनस में एक मिनट, टू एकम टू और ये माइनस वन बटे टू, ये हो गया दोस्तों। अब यहाँ पे माइनस सेवन, ठीक है दोस्तों, ये हो गया। उसके बाद इसको करेंगे तो सात दूनी चौदह minus two x minus one बटे टू और बाकी का ये आठ। तो अब इसको करेंगे तो आठ दूनी सोलह माइनस चौदह माइनस टू और ये माइनस वन, इतना अब बराबर ये पाँच। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे ये चौदह और एक पंद्रह हो गया दोस्तों, यानी कि सोलह माइनस पंद्रह और माइनस टू एक्स बटे टू बराबर पाँच। ठीक है दोस्तों, अब सोलह से पंद्रह जाएगा एक, और ये माइनस आपका टू एक्स बटे ये टू बराबर पाँच। ठीक है दोस्तों, तो ये दो पंचे दस यानी कि वन माइनस टू एक्स बराबर दस। उसके बाद ये टू एक्स को इधर लाएंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, प्लस में ये टू एक्स प्लस में, और ये दस को इस पर लाएंगे तो नौ, यानी कि x बराबर क्या आ गया दोस्तों आपका नौ बटे टू, यानी कि इसको पॉइंट में बदलेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों फोर पॉइंट फाइव। ठीक है दोस्तों, फोर पॉइंट फाइव बराबर x। x का मान क्या आ गया दोस्तों आपके पास फोर पॉइंट फाइव, जो कि आपका ऑप्शन नंबर टू में दिया हुआ है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट आपका दोस्तों वन प्लस वन बटे वन प्लस वन बटे वन प्लस वन बटे टू। इस तरह का क्वेश्चन दोस्तों अक्सर आपको एग्जाम में देखने मिलेगा और ये भी क्वेश्चन आपका आईटी डिपार्टमेंट में उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो चलिए इस तरह का क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले नीचे से सॉल्यूशन करते हैं। नीचे से सॉल्यूशन करने के बाद क्या आता है आपका दोस्तों, सबसे पहले ये वन लिख लिए और ये वन, फिर ये वन प्लस वन। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों दो एकम दो, एक तीन बटे दो, एक तो सॉल्व हो गया। उसके बाद अब इसको, उसके बाद देखिए दोस्तों इसको अब गुना में, ये भाग में है, इसको गुना में लिखेंगे तो क्या आ जाएगा एक गुना दो बटे तीन, यानी कि यहाँ पे क्या लिखा है आपका दोस्तों दो बटे तीन। उसके बाद ये वन बटे दो एकम दो, तीन दो पाँच बटे तीन, फिर एक गुना ये तीन बटे पाँच। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ क्या लिखा है तीन बटे पाँच। ठीक है दोस्तों, तो one plus three by five, इसको सॉल्व कीजिएगा तो पाँच एकम पाँच, तीन आठ बटे पाँच। ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट आपका। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की ओर। अगर आपको दोस्तों इतनी भी आसानी से समझ में नहीं आता तो हमें नहीं लगता है कि दोस्तों आपको पूरे YouTube में इससे नॉर्मल विधि में आपको कोई समझाता होगा। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है आपका दोस्तों वन प्लस टू बटे वन प्लस थ्री बटे one plus four by five. तो नीचे से सॉल्यूशन करते हैं दोस्तों, पाँच एकम पाँच, चार नौ बटे पाँच। ठीक है दोस्तों, तो आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा नौ बटे पाँच। अब यहाँ देखिए दोस्तों, ये तीन गुना पाँच बटे नौ, ये भाग में था दोस्तों, इसको गुना में बदल दिए तो पाँच बटे नौ, ये तीन से तीन कट गया, तो आपका क्या लिखा है one plus two by one plus पाँच बटे थ्री। ठीक है दोस्तों, अब इसको सॉल्व करते हैं, तीन एकम तीन, पाँच तीन आठ बटे तीन। ठीक है दोस्तों, तो इसको क्या लिख देते हैं, आठ बटे तीन। अब क्या करेंगे, दो गुना तीन बटे आठ, इसको उलट दिया दोस्तों तो दो चौके आठ, तो अब यहाँ पे क्या लिखाएगा, तीन बटे चार। अब इसको सॉल्व करेंगे, चार एकम चार तीन सात बटे चार। ठीक है दोस्तों, ये आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट में है। अब चलते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फिफ्टी नंबर। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है आपका दोस्तों, चार माइनस पाँच बटे एक प्लस एक बटे तीन प्लस एक बटे दो दो प्लस एक बटे चार। तो नीचे से सॉल्यूशन करना है दोस्तों, तो चार दूनी आठ एक नौ बटे चार। ठीक है दोस्तों, तो इसको फटाफट लिख लेते हैं, पाँच एक प्लस एक बटे तीन एक बटे यहाँ पे चार दूनी आठ एक नौ बटे चार। तब इस नौ बटे चार को कैसे लिखेंगे दोस्तों, उलट के, यानी कि चार बटे नौ। ठीक है दोस्तों, अब इसको सॉल्यूशन करते हैं तो नौ तिया सत्ताईस चार इकतीस बटे नौ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे चार माइनस पाँच वन प्लस वन बटे इकतीस बटे नौ। तो इसको आप कैसे लिखेंगे, यानी कि नौ बटे इकतीस। ठीक है दोस्तों, नौ बटे इकतीस। अब इसको सॉल्यूशन करेंगे, इकतीस एकम इकतीस नौ चालीस बटे इकतीस, यानी कि चार माइनस पाँच बटे चालीस बटे इकतीस। तो इसको कैसे करेंगे दोस्तों, तो इसको बदलते हैं पहले पाँच गुना इकतीस बटे चालीस, पाँच अट्ठे चालीस। तो अब आपका क्या आ गया, चार माइनस इकतीस बटे आठ। इसको बदलेंगे तो चार अट्ठे बत्तीस माइनस इकतीस, यानी कि एक बटे आठ। ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का आंसर, जो कि आपका ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया हुआ है। अगर आप हमारे वीडियो से खुश हैं दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दोस्तों में शेयर भी करें। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आपके एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हम मोटिवेट होते हैं कि नेक्स्ट वीडियो बनाएं। Thank you for watching. हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।